आज हम झटपट बनने वाला बहुत ही आसान हल्का फुल्का Tasty Nasta बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं बिना दही, बिना सोडा, बिना Eno का सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाला आलू डोसा। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो ही लाइक और शेयर कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। आलू डोसा बनाने के लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू। आलू को इस तरह से चाकू से काट लेते हैं। आलू गरम ठंडा कोई भी हो चलेगा। इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। साथ ही डाल दें दो लहसुन की कलियां, एक हरी मिर्च, एक Inch अदरक का टुकड़ा, थोड़ा पानी डाल दीजिएगा और इसे पीस लेंगे। देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन गया है। और इसी टाइम पर हम डाल देंगे इसमें एक चौथाई Cup Suji. वापस से थोड़ा सा पानी डाल देंगे। हम आलू पेस्ट के साथ ही सूजी को पीस लेंगे। इस तरीके से सूजी साथ में पीस लेने से बहुत ही स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो जाता है और हमें रेस्ट के लिए भी नहीं रखना होता। आलू के पेस्ट को एक बॉल में निकालेंगे। थोड़ा सा पानी ग्राइंडर में डालकर घुमाकर निकाल लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे कुछ कड़ी के पत्ते बारीक कटे हुए, बारीक कटा हरा धनिया, एक बारीक कटा प्याज, साथ में एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच Chilli Flakes और नमक स्वाद के अनुसार। इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और अब हम इसमें आधा Cup चावल का आटा डाल देंगे, जो कि बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है, या फिर आप चावल को आठ से दस घंटे फुला कर पीस कर भी डोसा बना सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद बैटर को हम पतला करेंगे तो वापस थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिला लें। हमें एकदम पतला सा बैटर बनाकर तैयार करना है। बैटर जितना पतला होगा डोसा उतना अच्छा बनेगा। अभी भी हमें थोड़े से पानी की और ज़रूरत है। देखिए इस तरह का बैटर होना चाहिए। तो टोटल मैंने 2 Cup पानी यानी 500 ml पानी का इस्तेमाल किया है। अगर आप 1 Cup चावल के आटे का बना रहे हैं तो 4 गुना पानी डलेगा, यानी कि 4 Cup. तो dosa batter हमारा तैयार है। डोसा बनाने के लिए तवा हमारा पूरा तेज गर्म होना चाहिए और थोड़ा सा Oil चारों तरफ से लगा देंगे। इस तरह से गोल गोल करके बैटर को तवे पर डाल दें। बैटर डालने के टाइम फ्लेम को बिल्कुल कम कर दें। ध्यान देने वाली बात, जैसे ही बैटर को तवे पर फैला देंगे फ्लेम को हाई टू मीडियम कर देंगे। फ्लेम को बिल्कुल स्लो और बिल्कुल हाई नहीं रखना। जिधर भी आपको गीला लगे तवे को उधर ही रोटेट कर दें और इसके बाद इसमें थोड़ा सा Oil लगा देंगे जब बैटर अच्छे से सूख जाएगा। और जैसे ही आपको साइड में गोल्डन गोल्डन दिखे, that means हमारा डोसा अच्छे से पक गया है। अब हम इसे फ्लिप करके दूसरी साइड भी पका लेंगे। आप चाहें तो दूसरी साइड पकाएं या इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। ये ठंडा होने के बाद बहुत ही मुलायम रख रहेगा, तो आप इसे टिफ़िन में भी बच्चों को दे सकते हैं। तो ये टू इन वन का काम करता है, गर्मा गर्म क्रिस्पी लगता है और ठंडा होने के बाद मुलायम हो जाता है। तो इस डोसे को आप मन चाहे चटनी के साथ खाएं।
और अब मैं आपको इसकी क्रिस्पीनेस तोड़ के दिखाती हूँ। आवाज़ सुनी आपने, कितनी कुरकुरे हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको अच्छी लगी तो शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।